नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर दो बड़ी खबर आ रही है रेलवे बोर्ड की तरफ से। एक दोस्तों यहाँ पर रेलवे में ग्रुप डी को ख़त्म कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ग्रुप डी को यहाँ पर ख़त्म कर दिया है और सारे पद ग्रुप सी में यहाँ पर मर्ज कर दिए गए हैं। मैं आपको यहाँ पर पूरा ऑफिशियल प्रूफ भी दिखाऊंगा आखिर इसकी क्या सच्चाई है। और एक दोस्तों अपडेट यहाँ पर आया है वेटिंग के रिगार्डिंग, तो ये क्या नया अपडेट है, क्या ये पेपर में ऐसे ही छपा है और क्या इसकी रियलिटी है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब। पहले यहाँ पर हम देखते हैं पहला जो अपडेट है कि क्या वेटिंग वाले स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पर एक तरह से लॉटरी लग चुकी है या फिर रेलवे बोर्ड ने जो निर्णय लिया है वो सही है फिर क्या है, पूरा यहाँ पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर पेपर कटिंग में आई है कि अब दोस्तों रेलवे में यहाँ पर लॉटरी लगी है जो वेटिंग वाला सिस्टम है। और यहाँ पर देखो थोड़ा सा मैं आपको बता दूंगा, फिर मैं आपको ऑफिशियल तरीके से बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों बताया है कि रेलवे में नौकरी की आस लगाए योग्य अभ्यर्थियों की अब वेटिंग में भी लॉटरी लग सकेगी। भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद खाली हुई सीटों को अब Waiting list में शामिल अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। इस संबंध में रेलवे भर्ती कंट्रोल बोर्ड ने निर्देश जारी किए हैं। देश के रेलवे भर्ती बोर्ड पर नियंत्रण करने वाले रेलवे भर्ती कंट्रोल बोर्ड यानी कि आरआरसीबी जो है ना, RRCB railway recruitment control board, ठीक है, इसने आदेश दिए हैं कि भर्ती परीक्षा पूरी होने के बाद अगर कोई पद किसी अभ्यर्थी के ड्यूटी ज्वाइन नहीं करने, प्रशिक्षण के दौरान नौकरी छोड़ने, ज्वाइनिंग के बाद नौकरी पर नहीं आने अथवा अन्य किसी कारण से खाली रह जाता है तो उसे Waiting list से भरा जाएगा और इसे नई भर्ती नहीं माना जाएगा। यह प्रक्रिया एक साल में पूरी करनी होगी, यानी कि भर्ती पूरी होने के एक साल के अंदर कोई पद रिक्त होता है तो उसे रेटिंग, Waiting list वाले पैनल से भरा जाएगा। अब तक ये होता था। अब तक देखिए यहाँ पर क्या होता था कि यहाँ पर तीन गुना लोगों को यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाता था और यहाँ पर क्या होता था, परीक्षा का परिणाम और इंटरव्यू, देखो ये इंटरव्यू वगैरह ये चीज़ें गलत लिखी है, इंटरव्यू वगैरह ऐसा नहीं होता है। और यहाँ पर जो सीटें खाली हो जाती थी उनको खाली रहती थी। देखिए मैं आपको पूरा मामला बताता हूँ कि आखिरी मामला क्या है। देखिए पहले क्या था, रेलवे ने पिछली बार क्या हुआ था आपने देखा होगा एएलपी टेक्नीशियन, उससे पहले जो भर्ती थी ना, और ग्रुप डी में भी ऐसा ही किया था, लेकिन बाद में ग्रुप डी में दोस्तों एक नियम चेंज कर दिया। नोटिफिकेशन में लिखा था कि हम जितनी भी सीटें हैं उनका 1.5 गुना कैंडिडेट है उनको यहाँ पर डीवी में बुलाएंगे। लेकिन बाद में रेलवे ने क्या किया, रेलवे ने निर्णय को बदला और बोला कि हम केवल 1.05% ही कैंडिडेट यहाँ पर डीवी में बुलाएंगे। इससे क्या होता था, Waiting list एक प्रकार से खत्म खत्म हो गई, यानी कि एक्स्ट्रा कैंडिडेट लिए ही नहीं, केवल 5% कैंडिडेट लिए। लेकिन रेलवे ने एक प्रावधान किया, वो प्रावधान क्या था मैं आपको बहुत बार बता चुका बता चुका हूँ। वो प्रावधान ये है कि मान लीजिए कि किसी भी जोन में आपके दस हज़ार सीटें हैं, तो रेलवे क्या करेगा, शुरुआत में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दस हज़ार छात्रों को बुलाएगा। सपोज कीजिए इनमें से दस हज़ार में से 500 कैंडिडेट हैं, यानी कि 500 कैंडिडेट हैं, यानी कि पाँच परसेंट कैंडिडेट तो आपके दोस्तों यहाँ पर एबसेंट हो ही जाएंगे। इसके अलावा जैसे आपके ये कैंडिडेट यहाँ पर एबसेंट हुए, बहुत सारे कैंडिडेट डीवी और मेडिकल में बाहर हो जाएंगे। मान लीजिए कि भाई 500 ही हो गए, तो ऐसे में क्या हुआ, हज़ार लोग तो ऐसे बाहर हो गए, मतलब कि 9000 बचे। अभी 9000 को जब यहाँ पर पैनल में डालेंगे और ज्वाइनिंग के लिए बुलाएंगे तो हो सकता है कि भर्ती प्रक्रिया लंबी होने के कारण यहाँ पर इन 9000 छात्रों में से भी बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनका सिलेक्शन किसी दूसरी पोस्ट पे हो रहा होगा, अच्छी पोस्ट पे। तो ऐसे में क्या करेंगे, ये नौकरी को छोड़ देंगे या ज्वाइनिंग करने के टाइम छोड़ देंगे या ज्वाइनिंग के एक साल के अंदर ही छोड़ देंगे। अगर ऐसा होता है तो दोस्तों ये जो सीटें हैं उनको दोस्तों रेलवे भरेगा यहाँ पर कट ऑफ को डाउन करके। मैं आपको ऑफिशियल दिखा देता हूँ हमारा नोटिफिकेशन। तो यहाँ पे आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आएंगे तो यहाँ पर आपको पैरा नंबर वन पॉइंट इलेवन में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे रेलवे ने नोटिफिकेशन में पहले ही लिख रखा है, in case of shortfall in employment of candidate और other exigencies RRB RRC reserve the right to utilize the extra list of candidate stand by list if required as per the merit and option of the candidate. यानी कि अगर रेलवे को आवश्यकता पड़ी, अगर यहाँ पर सीटों में शॉर्टफॉल होता है, वैकेंसी में शॉर्टफॉल होता है, अगर पूरी सीटें नहीं भरती हैं तो रेलवे को यह पूरा अधिकार है, रेलवे आरआरसी को और आरआरबी को, कि वो एक एक्स्ट्रा लिस्ट यहाँ पर जारी कर सकती है और जो कैंडिडेट यहाँ पर नज़दीकी रह गए स्टैंड बाई उनको ज्वाइनिंग दे सकती है। यानी कि सपोज कीजिए कि शुरुआत में अगर कट ऑफ सेवेंटी जाती है किसी कम्युनिटी की और उसके अंदर अगर एक हज़ार छात्र यहाँ पर सीटें खाली रहती हैं तो यहाँ पर कट ऑफ डाउन करेंगे और हो सकता है कि जिनका नंबर 69 हो, 68 हो, उनका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए। यानी कि जो कट ऑफ है, यानी कि मेरिट है, उसको डाउन किया जाएगा और इसके नियर बाई जो कट ऑफ से नियर बाई जो छात्र रह गए उनको दोस्तों यहाँ पर बुलाया जाएगा। तो दोस्तों ये प्रावधान है, यानी कि Waiting list तो नहीं लगेगी, लेकिन इसका मतलब यह है कि कट ऑफ को डाउन किया जाएगा और फिर छात्रों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बाद में बुलाया जाएगा। दूसरा दोस्तों अपडेट आ रहा है वो आपके ये आ रहा है, रेलवे ने खत्म किया ग्रुप, ग्रुप डी का ग्रेड। 1800 से 4600 पे ग्रेड के कर्मचारी अब ग्रुप सी में आए और 4800 प्लस वाले ग्रुप बी में आए। मैं आपको दिखाता हूँ ये कहाँ है। यहाँ पे आप देखेंगे तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से 217 तारीख को यहाँ पर ये जो आदेश है यहाँ पर जारी किया गया था और मैंने इसको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर ऑलरेडी यहाँ पर पोस्ट कर दिया था। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो लेटर है सभी जोनल रेलवे के जो मैनेजर हैं, जीएम हैं, उनको यहाँ पर भेजा गया था। और यहाँ पे आप देखेंगे classification of railway service consequent upon implementation of railway service revise pay rules 2016, तो उसमें चेंज किया गया है, जो आपके रेलवे सर्विस जो रूल्स है 2016 उसमें चेंज किया गया है। और दोस्तों अब यहाँ पर एक चेंज किया गया है आर्टिकल 309 के तहत, और वो क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो जिनका लेवल 10 से लेवल 17 है, यानी कि लेवल जो सातवां वेतन आयोग है उसका लेवल 10 से लेके लेवल 17 तक के जो कर्मचारी हैं उन्हें ग्रुप ए में गैजेटेड माना जाएगा। लेवल 8 से लेवल 9 के जो हैं उन्हें दोस्तों ग्रुप बी में माना जाएगा।
और अगर इसमें बात करें तो यहाँ पर ग्रुप सी में किस किस को माना जाएगा, तो आप देख लीजिए, a railway service post carrying the pay in the pay matrix at level one to seven, यानी कि लेवल वन से लेके लेवल सेवन तक के जो यहाँ पर कर्मचारी हैं, यानी कि आपके 1800 पे ग्रेड से लेके और 4800 पे ग्रेड तक, 4800 नहीं, आपके लेवल वन जो है वो आपके 1800 है, लेवल वन लेवल टू जो है आपका 1900 है, लेवल थ्री आपका 2000 है, लेवल फोर आपका 2400 है, लेवल फाइव जो होता है आपका 2800 है, लेवल सिक्स जो है आपका 4200, लेवल सेवन आपका 4600, लेवल एट आपका 4800, यानी कि ये जो आपके कर्मचारी हैं लेवल एट तक के, उन्हें दोस्तों यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा। यहाँ पर लेवल वन से लेके लेवल सेवन तक, यानी कि छियालीस सौ पे ग्रेड तक के जो कर्मचारी हैं उन्हें दोस्तों ग्रुप सी के अंदर यहाँ पर लिया जाएगा। तो यहाँ पर ये बड़ी अपडेट है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो ये है कि बहुत सारे साथी ये बोल रहे हैं कि इससे कोई फ़र्क पड़ेगा क्या। देखिए इससे आपका कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, a person placed in higher level of the pay matrix under the C two promotion scheme M S C F scheme will continue to retain the classification of his basic post, यानी कि जो उसका बेसिक वगैरह है यहाँ पर सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, यानी कि जस्ट एक नाम चेंज किया है और इससे आपकी जो सैलरी वगैरह है उस पर दोस्तों कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, देखिए यहाँ पर मैं अपनी जो एच आर एम एस है वहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो अभी तो देखिए मेरा जो डेटा है ना अपडेट नहीं किया है, अभी मेरे को रेलवे ग्रुप डी में यहाँ पर दिखा रहा है, लेकिन बहुत सारे साथियों का यहाँ पर चेंज कर दिया गया है और वो कुछ इस प्रकार से दोस्तों शो कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए सिर्फ यहाँ पर चेंज कर दिया गया है ये दिखाने के लिए कि भाई ग्रुप डी अब ख़त्म कर दिया गया है। बाकी देखो वैसा कुछ नहीं है, बेसिक वगैरह उतना ही है, इनको सिर्फ ग्रुप सी के अंदर डाल दिया गया है। बाकी ये दो अपडेट थे जो बहुत ही महत्वपूर्ण थे। बाकी कोई भी अपडेट आएगा उसका वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। चैनल को भी तो सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।